एक साइड में लोग वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं, लेकिन दूसरी साइड भी देखो जहां पर हम देखते हैं कि जो भी महिलाएं, जो भी विमेन बाहर निकलकर काम करने लगती है, वो गवर्नमेंट सेक्टर में काम करे या फिर प्राइवेट सेक्टर में काम करे, हर जगह, ऑलमोस्ट हर जगह से ऐसी केसेस आती है जहां पर हमने सुना कि उनका सेक्सुअल हरासमेंट हुआ है जहां पर वो काम कर रही है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इंडिया में ऐसा कोई सेक्सुअल हरासमेंट हो रहा हो वर्क प्लेस में तो उसके लिए कोई लेजिस्लेशन, कोई लॉ हुआ ही नहीं करता था। एक टाइम पे एक केस पहुंची सुप्रीम कोर्ट में, वो केस थी Vishakha and others versus state of Rajasthan, जो कि 1997 की केस है। उस केस में जब सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि क्या करें हम, हमारे पास कोई लॉ भी नहीं है कि हम कोई वर्डिक्ट दे सकें, तो उस टाइम पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी पावर्स का यूज करके कुछ गाइडलाइंस प्रोवाइड की गवर्नमेंट को कि जब तक आप लॉ बनाते नहीं तब तक ये गाइडलाइंस काम करेंगी, और जब आप लॉ लेके आओ तो इन गाइडलाइंस को एज ए रेफरेंस पॉइंट मानो। सुप्रीम कोर्ट ने उस टाइम पे जो गाइडलाइंस दी उन्हीं को हम विशाखा गाइडलाइंस कहते हैं, और ये विशाखा गाइडलाइंस नाम से ही काफी ज्यादा फेमस हो गई। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग सी की, जब ये सुनवाई वो कर रहे थे तब उन्होंने रेफरेंस पॉइंट पकड़ा सबसे पहले आर्टिकल 15 को। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें जो आर्टिकल 15 है वो बात करता है कि वहां पर कहीं पर भी अगर किसी पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो वो गलत है। आप कहेंगे डिस्क्रिमिनेशन का एंगल यहां कैसे आ गया? एक चीज नोटिस करो, एक्सप्लॉयटेशन या फिर हरासमेंट किसका हो रहा है? सिर्फ वुमेन का हो रहा है, मेन का तो नहीं हो रहा। Sexual harassment at work place. अब ये जो हरासमेंट देखा गया वो किसी के साथ कंप्लेंट भी नहीं कर सकती उसी ऑर्गेनाइजेशन में रह के, कंप्लेंट कर भी दो कोई इन्वेस्टिगेट नहीं करने वाला, कुछ होगा आगे इसकी कोई गारंटी भी नहीं है। So the point is, article 15 यहां आ जाता है कि एक डिस्क्रिमिनेशन वुमेन को लेकर हो रहा है, उससे उन्हें बचाया जाए। दूसरी चीज सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस की कि इंडिया ने एक कन्वेंशन साइन कर रखा है, इंटरनेशनल कन्वेंशन जिसका नाम है CEDAW, convention on the elimination of all forms of discrimination against women. यानी विमेन के अगेंस्ट किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन अगर होता है तो उसको यह कन्वेंशन कहता है कि वो ना हो, इसके लिए लॉ बनाया जाए। ये कन्वेंशन हमने साइन किया, साथ साथ रेटिफाई भी किया। जब आप रेटिफाई करते हो तो एक मैंडेट बन जाता है कि आपको अपनी कंट्री में इस कन्वेंशन को अप्लाई करना होगा। तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने इन दो चीजों को रेफरेंस रख के विशाखा गाइडलाइंस बताई। बाद में जब गवर्नमेंट ने देखा कि ऐसी चीजें आ चुकी है तो कुछ सालों बाद हमने देखा 2013 में government came up with a law. The law is named as POSH act. इसको शॉर्ट फॉर्म पॉश है, लॉन्ग में हम कहते हैं the sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act. तो ये जो पॉश एक्ट है ये कुछ नहीं बल्कि इसी विशाखा गाइडलाइन से निकला हुआ एक एक्ट है।
अब इस लॉ ने एग्जैक्टली किया क्या? पहली चीज इस लॉ ने डिफाइन किया कि सेक्सुअल हरासमेंट मतलब क्या होता है, क्योंकि एक लीगल क्लैरिटी बनी रहे कि एग्जैक्ट कौन से एक्ट को हम सेक्सुअल हरासमेंट मानेंगे। दूसरी चीज इन्होंने की कि ये वाला एक्ट ऑलमोस्ट हर जगह पर अप्लाई होने वाला है। आप गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हो वहां भी अप्लाई होगा, आप प्राइवेट सेक्टर में हो वहां भी अप्लाई होगा, even if you are there in an NGO वहां पर भी आप देखोगे कि ये लॉ अप्लाई होगा। अब कहा क्या इस लॉ ने एग्जैक्टली? पहली बात इस लॉ ने कही कि अगर मान लो कोई ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर 10 से ज्यादा लोग काम करते हैं, more than 10 employees are there, ऐसी एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर किसी भी विमेन के साथ सेक्सुअल हरासमेंट की केस हुई तो पहली चीज वो विमेन वहां पर कंप्लेंट करेगी। उस कंप्लेंट के होते ही आपको एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी फॉर्म करनी होगी, एक उसी ऑर्गेनाइजेशन को एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी फॉर्म करनी होगी। उस कमेटी में आप देखो एटलीस्ट 4 मेंबर्स, उन्होंने कहा कि 4 मेंबर्स तो होने ही चाहिए, और इन 4 में एटलीस्ट एक पर्सन विमेन हो, रादर उस विमेन ने ही ऐसी कमेटी को हेड करना चाहिए। तो प्लीज अंडरस्टैंड, ऐसा ना हो कि चारों के चारों मेल कैंडिडेट्स होंगे और अपने हिसाब से इन्वेस्टिगेट करें, ये भी चीज नहीं अलाउड है इस एक्ट के अंदर। अब इस एक्ट का, इसका ये जो कंप्लेंट का मैकेनिज्म बनाया, इसका इंपॉर्टेंस समझो। ये जो कंप्लेंट कमेटी हमने फॉर्म की, ये एक छोटी मोटी कम्युनिटी नहीं है। इस कमेटी के पास बहुत सारी पावर्स होगी जिसका यूज करके वो इन्वेस्टिगेशन कर सकती है और इन्वेस्टिगेशन करके ये किसी ना किसी फाइनल कंक्लूजन पे पहुंचेगी। अब आप कह सकते हैं सर ये तो 10 से ज्यादा एम्प्लॉय वाली ऑर्गेनाइजेशन के लिए आपने कहा, तो अगर कहीं पर 10 से कम एम्प्लॉयज हैं, ऐसी छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन है, छोटा सा स्टार्टअप आप देख सकते हो, तो उनके लिए शायद हो सकता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन के पास इतने रिसोर्सेस है नहीं कि वो ऐसी कमिटीज वगैरह फॉर्म करे, ना लोग है ना ऐसी कमिटी फॉर्म करने के लिए पैसा है, कुछ नहीं है। तो ऐसे टाइम पे ये लॉ कहता है कि जो हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी कि हर डिस्ट्रिक्ट, हर डिस्ट्रिक्ट अपने लेवल पर ऐसी एक कमेटी फॉर्म करे। इसका नाम है लोकल कंप्लेंट कमेटी। तो लोकल कंप्लेंट्स कमेटी बनेगी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो उस डिस्ट्रिक्ट में ऐसे छोटे मोटे जो भी ऑर्गेनाइजेशंस होंगे उनका, उनके यहां अगर कोई ऐसा इशू निकल कर आता है सेक्सुअल हरासमेंट का, तो कंप्लेंट के बाद ऐसी कमेटी फॉर्म की जाएगी। अब ऐसी कमेटी के पास पावर आप देखो, इनके पास एक सिविल कोर्ट की तरह पावर है। सिविल कोर्ट जैसे आपको इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बुला सकता है, डॉक्यूमेंट एविडेंस जमा कर सकता है, तो ये सारी चीज ये कंप्लेंट कमेटी कर सकती है।
अब ऐसा ही नहीं कि सिर्फ कमेटी फॉर्म की और काम हो गया ना, इन्होंने इवन बताया आपके पास एक टाइम फ्रेम होगी जिसके अंदर रहकर आपको काम करना है। पहली चीज, जैसे ही आपके पास कंप्लेंट आई आपको सात दिन के अंदर उस कंप्लेंट को लेकर इंक्वायरी स्टार्ट करनी होगी। सात दिन के अंदर वो कंप्लीट जैसे ही हो जाए, जैसे ही आपकी इंक्वायरी स्टार्ट हो गई तो उसे कंप्लीट करने के लिए बोला है कि तीन महीने का टाइम पीरियड है, तीन महीने में वो इंक्वायरी कंप्लीट हो। हो सकता है कभी-कभी इश्यूज आ जाते हैं, इंक्वायरी तीन महीने का टाइम पीरियड रखा है लेकिन ड्यू टू सम रीजंस वो कंप्लीट नहीं हो पा रही, तो इवैल्यूएशन करके विद प्रॉपर रीजन आपको बताना पड़ेगा और फिर आपको फिर से तीन महीने का एक्सटेंशन मिल सकता है। So maximum six months is what the time period provided for this issues. तो छह महीने के बाद तो बढ़ेगा ही नहीं। एनी how in complaint committees को इस इशू को रिजॉल्व करना होगा। अब सवाल है, इतना अच्छा लॉ बनाया है, दस साल हो चुके हैं, क्या ये सही से इंप्लीमेंट हो रहा है या फिर कुछ इश्यूज निकल के आ रहे हैं इसको लेकर? तो हमने देखा कई सारे इश्यूज हैं। पहला, आज के टाइम पे जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस है, ऐसा नहीं है कि सबने ऐसी कमिटीज बना दी जो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी है, बनाई ही नहीं ऑर्गेनाइजेशंस में, यानी जो रियल टाइम में इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए वो हो ही नहीं रहा। दूसरी चीज हमने देखी, जिन्होंने वो कमेटी फॉर्म की उसके अंदर हमने कहा चार मेंबर्स होने चाहिए, चार मेंबर है ही नहीं, किसी में एक है, किसी में दो है। कुछ तो और इंटरेस्टिंग, हमने क्या कहा था कि it should be headed by women, यहां विमेन का रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है, हेडिंग तो छोड़ दो, हेड करना तो छोड़ ही दो, उस कमेटी में वुमेन मेंबर है ही नहीं। ऐसे केसेस भी हमने देखे। फिर अगर गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से देखो तो गवर्नमेंट के पास इसका कोई डेटा भी तो होना चाहिए ना कि कहां पर इतने इश्यूज आए, कितने केसेस हुए, क्या उसके इंक्वायरी आगे बढ़ी नहीं बढ़ी। तो गवर्नमेंट के पास एक्चुअल में कोई सेंट्रलाइज्ड डेटा है ही नहीं। और सबसे मुश्किल बात इंडिया को लेकर, हमारे यहां ऑर्गेनाइज सेक्टर से ज्यादा अनऑर्गेनाइज सेक्टर है। फॉर्मल मैकेनिज्म में जितने लोग काम करते हैं उससे ज्यादा इनफॉर्मली करते हैं। तो ऐसा जो इनफॉर्मल या फिर अनऑर्गेनाइज सेक्टर है वहां पर काम करने वालों के लिए तो कोई मैकेनिज्म रियल में एग्जिस्ट ही नहीं करती, क्योंकि आपने दस से ज्यादा और लोग होने वाली ऑर्गेनाइजेशन या फिर दस से कम की बात की, लेकिन ये सारे फॉर्मलाइज्ड चीजों की बात होती है। तो इनफॉर्मली चल रहे हैं काम, वहां पर कौन बात करेगा, उसके बारे में कोई बात है ही नहीं। तो ये मेजर इश्यूज है जिसको लेकर गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ स्टेप्स लेने की जरूरत है। अगर हम थोड़ा समझे कि इस पॉश एक्ट के अलावा और कौन से इनिशिएटिव्स है जो वर्ल्ड वाइड देखे गए हैं या फिर इंडिया में स्पेसिफिकली हम देख रहे हैं कि हम काम कर रहे हैं। पहला इंडिया ने स्टार्ट किया she box, sexual harassment electronic box. ये क्या है? It's not a box as such, ये एक प्लेटफॉर्म है जहां पर आप कंप्लेंट रेज कर सकते हो। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होगा जहां पर डायरेक्टली कंप्लेंट वुमेन चाहे तो रेज कर सकती है, इसे she box कहा गया। दूसरी चीज हमें पता है, हमारे यहाँ हेल्पलाइन नंबर्स होते हैं, वन जीरो जीरो कॉल करो पुलिस को लगेगा, वन जीरो एट कॉल कर लो, ऐसे जो हेल्पलाइन नंबर्स होते हैं। तो सोचा गया क्यों ना एक ऐसी हेल्पलाइन बनाई जाए जो विमेन रिलेटेड सारे के सारे इश्यूज देखे।
तो इसे कहा गया वन स्टॉप सेंटर, यानी एक ही हेल्पलाइन नंबर होगा। विमेन को कोई भी इशू हो, it's not just about sexual harassment, कोई भी इशू हो आप डायरेक्टली इस एक नंबर पर कॉल करो, आपको सारा सपोर्ट मिल जाएगा वहां से। और ये जो वन स्टॉप सेंटर बनाया गया, इसके लिए जो पैसा लगता था उसकी फंडिंग हमने यूज करी निर्भया फंड, जो कि निर्भया केस के बाद एक फंड बनाया गया था, उससे हमने पैसा उठाया। तीसरी चीज और एक चीज हम जो देखते हैं वो है उज्ज्वला स्कीम। कई बार विमेन्स की ट्रैफिकिंग की जाती है, एक जगह से दूसरी जगह बेच दिया जाता है, तो वो चीज रोकी जाए, जिनके साथ ट्रैफिकिंग हो रही है उनको वहां से छुड़ाया जाए, रेस्क्यू किया जाए, उनको रिहेबिलिटेट करके कोई और काम में लगाया जाए। इन सारी चीजों के लिए हमने उज्ज्वला स्कीम लाई है। साथ साथ हम देखते हैं अगर कोई भी विमेन किसी भी डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में है, कुछ भी हो सकता है, डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस मतलब कुछ भी, कोई भी प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो, तो उसको एक टेम्पररी रिलीफ मिले, यानी आपको रहने के लिए घर दिया जाए, खाने के लिए फूड दिया जाए, ऐसी छोटी मोटी चीजें जो आपको प्रोवाइड करनी है, मेडिकल सपोर्ट हो, ये सब कुछ किसी भी विमेन को मिले, इसके लिए हम स्वाधार गृह नाम का एक स्कीम भी अलग से चला रहे हैं। और बाकी आपको अगर याद है, पहले मैंने बात करी थी कि एक सीडो नाम का कन्वेंशन है जो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है, जिसको इंडिया ने रेटिफाई भी किया है। तो इंटरनेशनली भी, नेशनल लेवल पर भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स चल रहे हैं। बाकी और इंप्लीमेंटेशन जितना अच्छा होगा, we will see a progressive society with no discrimination against women. This is all about this news. If we get any update, we will come up with a new video. Thank you so much.